गाइज अपने C plus plus के वीडियोस को अब हम आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे कि polymorphism क्या होता है। हमने अपने पिछले C plus plus के ट्यूटोरियल्स में काफ़ी चीज़ें सीखी और अभी तक अगर आपने ये playlist एक्सेस करके वीडियोस देख लिया है तो होगा क्या कि आप लोगों को पता चल गया होगा C plus plus की पावर, क्यों C plus plus को इतना प्रेफर किया जाता है, और ये भी आप लोगों को एहसास हुआ होगा कि C plus plus बहुत ज़्यादा आसान है। सो आगे बढ़ते हैं जल्दी से और यहाँ पर polymorphism की बात करते हैं। तो सबसे पहले किसी भी चीज़ को जब पढ़ाया जाता है, टॉपिक को कहीं भी आप सुनते हो तो डायरेक्टली उसको पढ़ा दिया जाता है, लेकिन मैं यहाँ पर ऐसा नहीं करूँगा। मैं आपको बताऊँगा कि ऐसा हमने क्यों किया। अगर एक चीज़ को बनाया जाता है इस दुनिया में, उसका अस्तित्व है तो उसका कोई यूज़ भी होगा, तभी तो उसको बनाया गया है, वरना उसको बनाया क्यों जाएगा। तो polymorphism को क्यों बनाया गया, एक लैंग्वेज के अंदर उसको क्यों डाला गया, इसकी कुछ वजह हैं और उन वजहों की बात हम आज करेंगे। फिर थ्योरी पर जाएंगे क्योंकि वो भी एक लेवल पे इंपॉर्टेंट होती है, आपको पता चलता है, क्लैरिटी आती है थ्योरी से। तो चलो polymorphism को सबसे पहले एक बहुत ही इंट्यूटिव वे में समझ लेते हैं। सो, मैंने अपना विजुअल स्टूडियो कोड यहाँ पर खोल लिया है और मैं यहाँ पर करूँगा क्या, इस विजुअल स्टूडियो कोड में आप लोगों को मैं, क्योंकि मुझे कोड देना होता है यहाँ पर, ये मेरा ट्यूटोरियल नंबर कौन सा है, फिफ्टी फोर्थ है, तो मैं यहाँ पर एक ट्यूट fifty four dot C P P बना दूंगा, fifty four dot C P P, और एक बॉयलर प्लेट कोड यहाँ पर मैं डाल दूंगा। आप लोग देखो यहाँ पर मेरा बॉयलर प्लेट कोड आ गया है। अब यहाँ पर मैं आपको polymorphism की सिंपल डेफिनेशन से स्टार्ट करना चाहूँगा। मॉर्फिज्म, पॉली का मतलब होता है बहुत सारे और मॉर्फिज्म का मतलब होता है फॉर्म, और इसे कहते हैं polymorphism. अगर आपने कोई भी किताब उठाई होगी या कहीं भी पढ़ा होगा polymorphism तो ये पढ़ाया ही जाता है यार। पॉली का मतलब मैनी, मॉर्फिज्म का मतलब फॉर्म, और polymorphism का मतलब कि एक चीज़ के मल्टीपल फॉर्म्स। एक polymorphism को इंट्यूटिव वे से समझाऊं तो एग्जाम्पल है CodeWithHarry. Polymorphism का एक अच्छा एग्जाम्पल CodeWithHarry इसलिए है क्योंकि CodeWithHarry एक चैनल है जहाँ पर आप लोगों को C plus plus भी मिलता है, आपको एंड्रॉयड डेवलपमेंट भी मिलता है, आपको सी जावा भी मिलता है, आपको उसी के साथ साथ वेब डेवलपमेंट भी मिलता है। तो एक चैनल मल्टीपल फॉर्म्स उसके, यानी कि एक चीज़ है मल्टीपल फॉर्म्स है। कभी C plus plus instructor, कभी आपका एक वेब डेवलपमेंट इंस्ट्रक्टर। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो एक से ज़्यादा रोल निभा रही है वो polymorphism का एक अच्छा एग्जाम्पल है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आप लोगों को दो, आजकल नेल कटर के अंदर चाकू आता है, बहुत ही अजीब एग्जाम्पल है और थोड़ा फनी भी लगेगा आपको, लेकिन नेल कटर जो होता है उसके पीछे आजकल चाकू आता है। अगर आप इंडिया में रहते हो तो आपको पता होगा, आपने सस्ते वाले नेल कटर यूज़ किए होंगे, तो नीचे से चाकू निकलता है उसमें से। तो जब आप उसको चाकू की तरह इस्तेमाल कर रहे हो तो वो चाकू का काम करेगा, और जब आप उससे नाखून काट रहे हो तो वो नेल कटर का काम करेगा। तो नेल कटर भी एक polymorphism का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। तो polymorphism का मतलब वन नेम और मल्टीपल फॉर्म्स। मैं इसको बड़े आराम से, इसको बड़ी सिंपल सी भाषा में लिखना पसंद करूँगा। वन नेम मल्टीपल फॉर्म्स का मतलब है polymorphism, ठीक है। लेकिन polymorphism हमने यहाँ पर अभी इंट्यूटिव वे में समझा है। अब हम इसको C++ की टर्मिनोलॉजी के हिसाब से समझेंगे। C++ में भी polymorphism वही होता है जिस तरह मैंने यहाँ पर आपको रियल लाइफ के एग्जाम्पल्स दिए कि एक नाम मल्टीपल काम। अब एक नाम मल्टीपल काम या फिर एक चीज़ मल्टीपल काम हमने C++ में ऑलरेडी देखा। कहाँ देखा? फंक्शन ओवरलोडिंग करके देखा। हमने देखा किस तरह फंक्शन को ओवरलोड किया जा सकता है। हमने देखा किस तरह C++ में ऑपरेटर ओवरलोडिंग होती है, जिसमें क्या होता है एक ही ऑपरेटर होता है, उसके अलग-अलग काम होते हैं, ठीक है। तो ऑपरेटर ओवरलोडिंग में आप लोग देख सकते हो कि जो प्लस ऑपरेटर है उसके अलग-अलग काम आपको देखने को मिलेंगे और आप खुद से भी ऑपरेटर ओवरलोडिंग कर सकते हो। काफ़ी चीज़ें जो है C++ के अंदर होती हैं। लेकिन फंक्शन ओवरलोडिंग का एग्जाम्पल हमने देखा था। हमने ये देखा था कि किस तरह से एक फंक्शन को ओवरलोड किया जा सकता है और एक फंक्शन को दो-दो बार हम डिफाइन कर सकते हैं अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स के साथ, कि एक बार वो इंट ले रहा है और एक स्ट्रिंग ले रहा है और एक बार वो सिर्फ इंट ले रहा है और उसके बाद कोई और दूसरा काम कर रहा है। जैसे कि अगर मैं शो नेम की बात करूं, अगर मैं शो नेम को या फिर शो नेम नहीं, ग्रीट का एग्जांपल ले लेते हैं। अगर एक ग्रीट नाम का मैं फंक्शन रन करूं, अगर वो कोई आर्ग्यूमेंट नहीं ले रहा है तो मैं करवा सकता हूँ, उससे कहलवा सकता हूँ गुड मॉर्निंग, तो वो सी आउट कर सकता है गुड मॉर्निंग। लेकिन अगर मैं ग्रीट के अंदर एक स्ट्रिंग दे दूँ जिसमें नाम हो मेरा, तो मैं अगर ग्रीट नेम करूं तो वो गुड मॉर्निंग जो भी नेम की वैल्यू है वो करे। जैसे कि अगर मैं ग्रीट सचिन दे दूं तो वो गुड मॉर्निंग सचिन बोले, अगर मैं ग्रीट रोहन दे दूं तो वो गुड मॉर्निंग रोहन बोले। तो इस तरह से हम लोग जो है polymorphism को C++ में हमने ऑलरेडी देख लिया है, लेकिन अब टाइम आ गया है इसको गहराई में समझने का, इसको थोड़ा डीप डाइव करने का, और थोड़ा सा हम लोगों को इसको नज़दीकी से देखकर हम वर्चुअल फंक्शंस की तरफ चलेंगे और देखेंगे कि compile-time polymorphism क्या होता है, run-time polymorphism क्या होता है और इनकी ज़रूरत क्या है। एक सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि क्यों हमने इनको, हमने C++ में ऑनबोर्ड क्यों किया, ठीक है। तो polymorphism का मतलब one name multiple form, example लिख देता हूँ, वर्ट, वर्चुअल फंक्शन अभी नहीं लिखूंगा मैं, एग्जाम्पल इसका लिख देता हूँ फंक्शन ओवरलोडिंग, जैसे कि हमने अभी, अभी, अभी तक सीखा था ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ठीक है। और फिर उसके बाद हम इसको अभी देखेंगे, मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, इसको हम देखेंगे वर्चुअल फंक्शंस, ठीक है। वर्चुअल फंक्शंस को हम अभी देखेंगे, लेकिन मैंने आप लोगों को एज एन एग्जाम्पल इसको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो C++ की नज़रिए से हम लोग देख लेते हैं इस चीज़ को, polymorphism को। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा polymorphism, और polymorphism यहाँ पर लिखने के बाद मैं क्या करूँगा कि आप लोगों को बताऊँगा कि polymorphism जो है C++ के अंदर किस हिसाब से किया जाता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया polymorphism. अभी जो polymorphism है C++ के अंदर वो दो तरह का होता है, ठीक है। एक तो होता है आपका compile-time polymorphism, एक होता है आपका run-time polymorphism। तो अगर मैं इस तरह से इसको एरो बनाऊं और उसके बाद आप लोगों को दिखाऊं तो कुछ इस तरह से मैं इसको दिखाऊंगा। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि हमारे पास होता है run-time polymorphism और उसके बाद होता है compile-time polymorphism। तो इसमें सिंपलर होता है compile-time polymorphism। तो सबसे पहले मैं compile-time polymorphism लिखूंगा। मैं यहाँ पर compile-time polymorphism लिख देता हूँ, इसको इससे जोड़ के compile-time polymorphism, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा कि इसको यहाँ पर लेके आऊँगा और यहाँ पर लिख दूंगा run-time polymorphism, ठीक है। तो C++ के अंदर हमारे पास compile-time polymorphism होता है और हमारे पास run-time polymorphism होता है, ठीक है। Compile-time polymorphism में क्या है, मैं रादर इसको पहले compile-time लिखता हूँ, वैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस मैं यहाँ पर इसको पहले इसलिए लिख रहा हूँ कि compile-time मैं पहले समझाने वाला हूँ, और उसके बाद यहाँ पर run-time polymorphism लिख देता हूँ। Compile-time polymorphism हम लोग दो तरह से अचीव करते हैं, और compile-time polymorphism का मतलब ये होता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो फंक्शन कॉल से बाउंड हो जाता है compile-time में, यानी कि compile-time में ये डिसीजन ले लिया जाता है कि कौन सा वाला फंक्शन कॉल होने वाला है। तो इसे अर्ली बाइंडिंग भी बोलते हैं, इसको स्टैटिक बाइंडिंग भी बोलते हैं। और compile-time polymorphism C++ के अंदर दो तरह से अचीव की जाती है। पहली तो की जाती है हमारी फंक्शन ओवरलोडिंग की मदद से, तो मैं यहाँ पर फंक्शन ओवरलोडिंग लिख देता हूँ, और दूसरी हमारी की जाती है ऑपरेटर ओवरलोडिंग की मदद से, ठीक है। तो एक मेरे पास हो गई यहाँ पर फंक्शन ओवरलोडिंग और एक मेरे पास हो गई ऑपरेटर ओवरलोडिंग। तो मैं इसको कुछ इस तरह से बना देता हूँ और मैं इसको यहाँ पर लिखता हूँ function overloading, function overloading, overloading और एक और है मेरा क्या, ऑपरेटर ओवरलोडिंग। तो मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ फिर से, और पहला फंक्शन ओवरलोडिंग, दूसरा ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ठीक है। तो दो तरह से हम लोग जो है इसको देख सकते हैं, अचीव कर सकते हैं C++ के अंदर। किसको अचीव कर सकते हैं, compile-time polymorphism को। यानी कि compile-time polymorphism में होता क्या है कि आपको पहले से पता होता है कि कौन सा फंक्शन यहाँ पर काम करने वाला है, यानी कि हम इसको अर्ली बाइंडिंग भी बोलते हैं, यानी कि आप पहले से अपनी फंक्शन कॉल पर बाइंड हो चुके हो, आपको पता चल चुका है कि भाई ये वाला फंक्शन कॉल होने वाला है। आपने अगर फंक्शन ओवरलोडिंग कर रखी है अपने प्रोग्राम में, उसके बाद आपने कुछ फंक्शन कॉल्स डाली हुई हैं, तो कंपाइलर एकदम क्लियर है कि उसको कौन से फंक्शंस एग्जीक्यूट करने हैं। इवन ऑपरेटर में भी अगर आपने ओवरलोडिंग कर रखी है और आपका जो टाइप है उसके हिसाब से कंपाइलर को मालूम है कि यार मुझे ये वाला फंक्शन रन करना है, मुझे आ, ये वाला ऑपरेटर की मदद से ये ये काम करने हैं, और बड़े आराम से आप लोग जो है डिसीजन ले पाते हो। लेकिन रन टाइम polymorphism थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है और इसके लिए और चीज़ें समझने की भी ज़रूरत पड़ती हैं, ठीक है। तो run time polymorphism C plus plus में अचीव किया जाता है वर्चुअल फंक्शंस की मदद से। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर जल्दी से इसको ले आता हूँ एरो को, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जल्दी से कि इसको वर्चुअल फंक्शन की मदद से जो है अचीव किया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग कुछ इस तरह से लिख देते हैं वर्चुअल फंक्शंस, ठीक है। तो हमारे पास run time polymorphism virtual functions की मदद से अचीव किया जाता है। तो ये थोड़ी सी मैं थियरी आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एग्जाम्स वगैरह में पूछ ली जाती है और वहाँ पर जो है फिर इम्पॉर्टेंट हो जाती है, इस चीज़ की सिग्निफिकेंस थोड़ी बढ़ जाती है, क्योंकि यार अगर आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हो तो ये सब चीज़ें थ्योरेटिकली पूछी जाएंगी आपसे। अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हो तो आपसे पूछा जाएगा कि यार आपके पास compile time polymorphism C plus plus में अचीव करने के क्या क्या तरीके हैं और आप लोग को रन टाइम polymorphism करना है तो वो आप कैसे कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर रन टाइम polymorphism की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखो compile-time polymorphism में क्या था, compile-time polymorphism में आपने आराम से आपको मालूम था कि आपको कौन सा फंक्शन कब कॉल करना। तो रन टाइम polymorphism में क्या होता है कि जो आपका कंपाइलर है वो फंक्शन कॉल की जो लिंकिंग है, यानी कि कौन सा फंक्शन कॉल होगा इस बात के डिसीजन को बहुत ज़्यादा पोस्टपोन कर देता है और इसको बोलते हैं डेफर कर देता है। तो ये लिंकिंग ऑफ फंक्शन कॉल को डेफर कर देता है compile-time में नहीं बल्कि run-time में। यानी कि जब आपने प्रोग्राम को कंपाइल किया उसके बाद जब आप प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करोगे उसके बाद आप लोगों को पता चलेगा कि कौन सा फंक्शन रन होने वाला है आपके पॉइंटर के टाइप के मुताबिक। अब ये चीज़ थोड़ी सी कंफ्यूज करेगी आपको, आपको यार ये कहाँ पे आ गए हम, ये किस जोन में आके लैंड हो गए, यहाँ तो समझ ही नहीं आ रहा है कुछ। तो मैं आपको वापस से बताता हूँ और मैं आपको पूरा सेटिस्फैक्शन यहाँ पर देकर जाना चाहता हूँ, आपको पूरा समझ में आना चाहिए polymorphism. सबसे पहले polymorphism दो तरह का होता है, compile-time होता है, run-time होता है। compile-time का मतलब होता है कि मालूम होता है कि कौन सा फंक्शन रन होने वाला है, यानी कि कंपाइलर एक डिसीजन के साथ आगे बढ़ता है। जब प्रोग्राम कंपाइल हो जाता है तो वो डिसीजन ऑलरेडी ले चुका होता है कंपाइलर की कौन सा फंक्शन रन होने वाला है, और वो बाइंड कर देता है उस फंक्शन में आपके ऑब्जेक्ट्स को। यानी कि अगर ये ऑब्जेक्ट का ये फंक्शन रन हो रहा है तो ये जो कोड है वो रन होना चाहिए। अगर इस ऑब्जेक्ट का ये फंक्शन रन हो रहा है तो ये रन होना चाहिए। जैसे कि शो फंक्शन जो है वो दो बार मान लो डिफाइंड है, एक बार उसके अंदर लिखा हुआ है शो मी और उसके बाद दूसरी जगह लिखा हुआ है डिस्प्ले मी, तो कौन सा वाला रन होना है ये कंपाइलर ऑलरेडी डिसाइड करके बैठा होता है compile-time polymorphism में आपके कोड को देखकर। लेकिन यहाँ पर आपके कोड को देखकर वो डिसीजन नहीं लेता है, बल्कि होता क्या है कि वो एक्चुअल में जब प्रोग्राम रन हो रहा होता है उसके बाद डिसीजन लिया जाता है कि कौन सा फंक्शन जो है बाइंड किया जाए। बाइंडिंग का मतलब क्या है, कौन सा ऑब्जेक्ट कौन से फंक्शन को कॉल करेगा। अगर दो फंक्शन डिफाइंड है, आपने फंक्शन को ओवरलोड किया हुआ है, तो या तो आपका फंक्शन वन कॉल होगा या फंक्शन वन जो है दूसरे पैरामीटर्स के साथ है वो कॉल होगा, ठीक है। तो फंक्शन वन का नाम तो सेम ही रहेगा, तभी आपने यहाँ पर फंक्शन ओवरलोडिंग की हुई है। लेकिन उसमें मान लो पहला फंक्शन ले रहा है दो आर्ग्यूमेंट्स और उसके बाद एक और फंक्शन ले रहा है तीन आर्ग्यूमेंट्स, तो दो आर्ग्यूमेंट वाला रन करना है या फिर तीन आर्ग्यूमेंट वाला रन करना है, ये डिसीजन दो है वो लिया जाता है आपका compile-time में। compile-time polymorphism में आपका इसलिए लिया जाता है क्योंकि आपका कंपाइलर देख लेता है कि यार यहाँ पर तीन आर्ग्यूमेंट है तो यही वाला कॉल होगा, तो वो बाइंड कर देता है उस फंक्शन कॉल को। run-time polymorphism में बाइंडिंग नहीं होती है। run-time polymorphism में क्या होता है, एक्चुअल जब प्रोग्राम रन हो रहा होता है तो कुछ भी हो सकता है आगे, तो उसके हिसाब से वो डिसीजन लेता है पॉइंटर के टाइप को देखकर। अभी ये समझ में नहीं आएगा run-time polymorphism, ये सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी वीडियो जिसमें मैंने आपको polymorphism के टाइप्स बताए। ये वाला पार्ट आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, ये वाला पार्ट हमको आगे वाले वीडियोस में क्लियर करना है और मेरा टारगेट ये है कि आपको ये वाला जो पार्ट है वो क्लियर करा दूं और मेरा जो मकसद है इन वीडियोस को बनाने का वो क्लियर हो जाएगा। ये वाला पार्ट जो है वो बहुत ही रेयरली क्लियर हो पाता है। मैं आप लोगों को एक्सपीरियंस से ये बात बता रहा हूँ और मैं आप लोगों को डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए जब मैं ये वाला पार्ट बताऊँगा तो आप लोग थोड़ा ध्यान से सुनना। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ कि ये आपसे नहीं होगा, ये मैंने कभी बोला ही नहीं है। मैं बस ये बात इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप लोग अपना थोड़ा सा ध्यान और देना स्टार्ट कर दो। थोड़ा सा ध्यान अगर आप लोग और दोगे तो आप लोगों को यहाँ पर समझ में ज़्यादा आएगा। एंड I hope कि आप लोग जो है ध्यान दोगे ज़्यादा और इस पार्ट को समझ के ही जाओगे। तो उसका जो पहला स्टेप है वो है आपको playlist एक्सेस करनी है और वीडियोस को देखना है, क्योंकि अगर आप वीडियोस ही नहीं देखोगे तो मैं तो हेल्प उसमें नहीं कर पाऊंगा। compile-time polymorphism आप लोग को अभी समझ में आ गया होगा कि कंपाइलर जो है ऑलरेडी डिसीजन ले लेता है, लेकिन run-time polymorphism का मतलब ये नहीं है कि कोड को देखकर डिसीजन नहीं लिया जा सकता। कोड को देखकर तो डिसीजन लिया जा ही सकता है। आप कोड को एक बार देख लोगे, एक इंसान अगर कोड को देखेगा तो वो बता देगा कि कौन सा वाला फंक्शन रन होगा। लेकिन बाइंडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो compile-time polymorphism में एक्चुअल बाइंडिंग हो जाती है फंक्शन की, यानी कि कंपाइलर उस कोड से तार जोड़ देता है। कुछ ऐसा समझ लो देसी भाषा में कि कंपाइलर एक ऑब्जेक्ट का तार जो है, एक फंक्शन का, वो कोड से जोड़ देता है कि भाई तेरा ये वाला कोड रन होगा अगर तू रन हुआ तो, ठीक है। और रन टाइम polymorphism में क्या होता है, वो रुकता है प्रोग्राम के रन होने तक, और एक बार प्रोग्राम आपका रन होगा तब उसके बाद जो है वो डिसाइड करेगा कि कौन सा फंक्शन रन होने वाला है आपके पॉइंटर के टाइप के हिसाब से। तो हम पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास के कॉन्सेप्ट को पहले समझेंगे, ये समझना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ के क्लियर होने के लिए, और उसके बाद हम देखेंगे कि वर्चुअल फंक्शंस क्या होते हैं, फिर आप इस पूरे जो एरिया है इसको जो है अप्रिशिएट कर पाएंगे। लेकिन अभी ये आप लोगों के लिए थोड़ा सा धुंधला होगा रन टाइम polymorphism, और आने वाले वीडियोस में क्लियर मैं करने वाला हूँ। तो ये वीडियो से टेक अवे आपका क्या होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि polymorphism क्या होता है। एक चीज़ many forms polymorphism, compile time और रन टाइम दो तरह के होते हैं। Compile time polymorphism C plus plus की बात अगर की जाए तो फंक्शन ओवरलोडिंग और ऑपरेटर ओवरलोडिंग की मदद से जो है वो पूरा किया जाता है, ठीक है। या जो रन टाइम polymorphism है वो वर्चुअल फंक्शंस की सहायता से अचीव किया जाता है, यानी कि वर्चुअल फंक्शंस यूज़ करके आप रन टाइम polymorphism जो है उसके कॉन्सेप्ट को आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पर compile-time polymorphism हम यहाँ पर समझ गए हैं कि भाई जो कंपाइलर है वो compile-time में डिसीजन ले लेता है, यानी कि जो लिंकिंग है वो कर देता है compile-time में भी। इसको अर्ली बाइंडिंग भी बोलते हैं, स्टैटिक बाइंडिंग भी कहते हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, एक्चुअली इसमें मैं लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि polymorphism in C plus plus can be of two types, ठीक है। Number one compile time polymorphism और नंबर टू क्या है, रन टाइम polymorphism, ठीक है। Polymorphism, मैं एक काम करता हूँ यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इसको, ठीक है, सेव कर लेता हूँ इसको। तो compile-time polymorphism और रन टाइम polymorphism, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टैब बनाऊँगा, यहाँ पर टैब दबाऊंगा और इसके बाद लिखूंगा, इसमें होता है 1.1, क्या होता है, फंक्शन ओवरलोडिंग, ठीक है। और फिर एक 1.2 लिखता हूँ, ऑपरेटर ओवरलोडिंग। ऑपरेटर की स्पेलिंग गलत हो गई, कोई बात नहीं। फिर उसके बाद हमारा यहाँ पर होता है 2.1, 2.1 में क्या है, वर्चुअल फंक्शंस, ठीक है। तो हमारा ये वर्चुअल फंक्शंस के हिसाब से अचीव किया जाता है, अचीव्ड यूजिंग वर्चुअल फंक्शंस। और ये अचीव्ड यूजिंग, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ compile time polymorphism in C plus plus is achieved using, ठीक है, और रन टाइम polymorphism जो है वो अचीव किया जाता है यूजिंग वर्चुअल फंक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पर इसको रन लिखना ज़रूरी है। और ये थ्योरी जो है ना, ये आपसे इतनी थ्योरी के ही कभी-कभी आप लोग को इतने ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं कि आपको जब ये चीज़ क्लियर होती है सिर्फ इतनी कि भाई क्या हो रहा है यहाँ पर, तो आपको एक ब्रॉडर पिक्चर क्लियर है कि यार polymorphism, compile time, run time, compile time मतलब फंक्शन ओवरलोडिंग या ऑपरेटर ओवरलोडिंग, रन टाइम मतलब वर्चुअल फंक्शंस, जो कि हम अभी आगे देखने वाले हैं। तो आप थोड़ा वेट करो इसका। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे वर्चुअल फंक्शन का है, वर्चुअल फंक्शन का है, वर्चुअल फंक्शन बता दो, बट I know that कि मुझे यहाँ पर एक सीक्वेंस में चलना है, अपने हिसाब से मैंने प्लान करके रखा हुआ है ऑलरेडी कोर्स, उसके हिसाब से चलाना है, तो I know what to do when. तो मैं यहाँ पर आगे कौन सा टॉपिक कब करना है वो uh, यहाँ पर मैं मुझे मालूम है। और मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ आप लोगों के कमेंट्स। आप जब कमेंट्स करते हो मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। मैंने दो तीन कमेंट्स का रिप्लाई भी किया है कि मैंने बताया है कि प्लीज़ वेट, आप वेट करें, मैं आपको ये टॉपिक्स जो है अपने हिसाब से कवर करके दूंगा, कोई टॉपिक मिस नहीं होगा, आप टेंशन बिल्कुल मत लेना इस बात की। इनकम्प्लीट कोर्स में नहीं बनाता हूँ, आपको भी पता है। तो I hope कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा polymorphism, compile time, run time, function overloading, operator overloading. और यहाँ पर हम लोग आगे जो है रन टाइम polymorphism और वर्चुअल फंक्शंस को देखेंगे। तो हम आएंगे अगले वीडियो में लौट कर, और अगले वीडियो में हमारा जो मकसद होगा वो होगा पॉइंटर्स टू डिराइव क्लास को समझने का, और हम उसको जो है बहुत ही धूमधाम से समझेंगे। आप टेंशन बिल्कुल मत लेना और आपको समझ में आएगा इस बात की मैं आप लोगों को गारंटी दे सकता हूँ। तो अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया अभी तक तो यार इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो सबसे पहले तो आप खुद एक्सेस कर लें, या क्लिक करके बुक मार्क कर लें, या क्लिक करके सेव कर लें। और उसी के साथ साथ अगर आप लोग इसको शेयर करना चाहते हैं अपने दोस्तों के साथ तो बहुत ज़्यादा मुझे हेल्प होगी और मैं इस तरह के और वीडियोस आप लोगों के लिए बना पाऊँगा। सो, इसको शेयर भी कर देना अगर हो सके तो, व्हाट्सएप, Facebook, आपके दोस्तों वगैरह का ग्रुप होगा। मैं बिल्कुल भी अनोइंग कुछ वैसा ऑटोमेटिक नहीं लगाना चाहता कि शेयर कर दें और सब्सक्राइब करें, घंटा दबाएं, और I know कि आप लोग जो है कर दोगे उसको, तो आ, मैं वो चीज़ आपके ऊपर छोड़ता हूँ। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.